हेलो बच्चो लास्ट वीडियो में हमने चोटी इमात्रा के शर्थ लिखना और पढ़ना सीखें तो आज हम पाठ दो विमान उड़ा में चोटी इमात्रा का फिर से अभ्यास करेंगे वी को छोटी की मात्रा वी शाल विशाल इधर इधर आ को आ की मात्रा आ विशाल इधर आ टा को छोटी की मात्रा टी कट टिकेट दा को छोटी की मात्रा दी खा को आ की मात्रा खा दी खा दिखा वह रहा को आ की मात्रा रहा वह रहा वी को छोटी की मात्रा वी मान विमान वह रहा विमान इतना को छोटी की मात्रा ना इतना बड़ को आ की मात्रा हडा इतना बड़ा वी को छोटी की मात्रा वी शा को आकी मात्रा शाल विशाल इधर इधर उधर उधर न जा को आकी मात्रा जा विशाल इधर उधर न जा अब अब व को छोटी की मात्रा वी म को आखी मात्रा ना मान वी मान विमान पर पर चड चड अब विमान पर चड वी को छोटी की मात्रा वी मान विमान चल चल पढ़ा विमान चल पढ़ा अब अब वह वह उड़ गया अब वह उड़ गया अब हम इसका अभ्यास करेंगे इनके जवाब लिखेंगे वी विशाल ने क्या दिखाया तो विशाल ने क्या दिखाया था इसमें हम देखेंगे विशाल ने टिकेट दिखाया तो हम यह answer में क्या लिखेंगे? टिकेट फिर दूसरा question विमान कैसा था? बड़ा विमान कैसा था? बड़ा उड़ा कौन? उड़ा कौन? तो विमान कौन उड़ा? विमान अब हाँ लिखो आपको जैसे मैंने पहले बताया कि छोटी की मात्रा वेंजन गे पहले लगाए जाती है जैसे का को छोटी की मात्रा की गा को छोटी की मात्रा गी सा को छोटी की मात्रा सी चा को छोटी की मात्रा ची टा को छोटी की मात्रा टी ही को छोटी की मात्रा ही अब चित्रों के नाम लिखो गिलास ये क्या है टीकट ये क्या है बच्चों हिरन किताब डाकिया मिठाई तो आप इन सब के नाम बुक में लिखेंगे और प्रैक्टिस करेंगे अब चित्र को उसके नाम से जोड़ो जैसे सितार बनावा है तो हम पहले इसको पढ़ेंगे विमान तो इसको विमान के साथ जोड़ेंगे फिर चिडिया तो हम इसको चिडिया के साथ जोड़ेंगे फिर सितार तो हम इसको सितार के साथ जोड़ेंगे तो I hope बच्चों आपको ये समझ में आया होगा अब आप इनकी घर पर प्रैक्टिस करें